हेलो एन विल्कम दोस्तों मैं हूँ आसीफ और आप देख रहे हैं आर जीबी बाइक्स तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं हॉन्डा की अपकमिंग बाइक हॉन्डा सीभी 150RX Motion के बारे में भाई ये बाइक आपको बहुत ही जल्द इंडिया में देखने को मिल सकती है इस बाइक की कुछ लॉंच अपडेट आई है जिससे ये मालूम पड़ता है कि बाइक आपको बहुत जल्द इंडिया में देखने को मिलने वाली है तो आज के इस वीडियो में ह इन लोगों को Honda CB150R की पूरी जानकारी फूल डिटेल में चाहिए तो भाई मैंने वेबसाइड कलिंग नीच्छे ये दे रखा है वहाँ जाकर आप Honda CB150R की पूरी जानकारी फूल डिटेल में पा सकते हैं सबसे पहले हम बात कर लेते हैं बाइक के प्राइस के बारे में तो भाई आपको Honda CB150R जो है ये बाइक आपको लगभग इंडिया में 1.40 लैक के असपास आपको ये बाइक एक शोरूम देखने को मिल जाएगी आपको इस बाइक में काफी अच्छा लुक वैसे भी देखने को मिल रहा है तो भाई ये बाइक 1.40 लैक में आपको वैल्यू फॉर मनी ही लगेगी आपको इस बाइक में काफी सारे फीचर भी मिल जाएगे तो बात कर लेते हैं कि ये बाइक आपको कब तक इंडिया में देखने को मिल जाएगी इस बाइक की जो लॉंच देट है भाई व आपको लगभग अगस्त तक मिल जाएगी तो बात कर लेते हैं होंडा सीबी 150 आर के इंजन के बारे में तो भाई आपको इस बाइक में 149 सीची का सिंगल स्रेंडर लिकुट कूल फ्यूल इंजेटेड बी एस 6 इंजन देखने को मिल जाएगा तो बात कर लेते हैं बाइक क पावर फिकर के बारे में तो भाई आपको इस बाइक में 20 PHP का मैसिमम पावर देखने को मिल जाएगा और आपको इस बाइक में 14 NM का टॉर्क मिल जाएगा साथ में आपको इस बाइक में सिंगल स्रेंडर 6 स्पीड गेर बॉक्स मिलने वाला है जिससे कि आपको इस बाइक म में लगबग 45 से लेके 50 तक की मायलेज भी मिल जाएगी तो आपको इस बाइक में काफी पावरफुल इंजन देखने को मिलेगा भाई ये बाइक MT-15 और KTM Duke 125 को बीट करने के लिए इंडिया में लॉंच होंडा करने वाला है तो बात कर लेते हैं होंडा CB 150R के ब्रेक साइन टायर के बारे में तो बाई आपको होंडा CB 150R में आपको फरंट और रियर दोनों में डिस्क देखने को मिल जाएगी साथ में आपको इस बाइक में डिवाज चैनल ABS देखने को मिल जाएगा और आपको इस बाइक के फरंट में 296 mm की डिस्क ब्रेक देखने को मि जाएंगे और आपको इस बाइक के रियर में 150 mm के टायर मिल जाएंगे आपको दोनों टायर टनाटन ट्यूबलेस मिलेंगे 17 इंच के अलोई वेल्स के साथ तो बात कर लेते हैं बाइक के शस्पेंशन के बारे में तो बाई होंडा सी भी 150 आर जो है जब ये बाइक इंडिया म होगी तब आपको इस बाइक में अपसाइड डाउन के फोर्स देखने को नहीं मिलेंगे आपको इस बाईक में टेलिस्कोपी के फॉर्स देखने को मिलेंगे बाइ होंडा इस दो बाई KI में वैसे भी कॉश्ट्ट चैन्ग cured को करे गा ही और आपकोस इस बाइक के सूइंग के swing arm भी देखने को ना मिले, आपको इस bike में lower के swing arm देखने को मिल सकते हैं, भाई होंडा इस bike में वैसे भी cost cutting तो करेगा ही, और आपको इस bike के color option में भी changes देखने को मिल जाएंगे, तो बात कर लेते हैं, होंडा CB150R के meter console के बारे में, तो भाई आपको इस bike में full digital meter console देखने क को मिल जाएंगे, जिसमी की आपको बहुत सारे features भी देखने को मिल जाएंगे, तो बात कर लेते हैं, कि आपको हंडा CB150R के meter console में कौन कौन से features मिलेंगे, तो भाई आपको इस bike के meter console में speedometer, takeometer, trip meter, low fuel, warning light, low oil indicator, low battery indicator, और आपको इस bike में gear indicator भी देखने को मिल जाएंगे, तो आपको इस bike में clock और ABS light का feature भी देखने को मिल जाएंगे, तो भाई आपको हंडा CB150R में काफी सारे features देखने को मिलने वाले हैं, तो बात कर लेते हैं, हंडा CB150R के lighting के बारहे में, तो भाई आपको इस bike में full LED के head lamp देखने को मिल जाएंगे, जो की round shape में आपको देखने को म मिल जाएंगे, तो भाई आपको इस bike में काफी aggressive सा look देखने को मिलेगा भाई, जो की ये bike काफी eye catchy रहने वाली है, यानि कि आप इस bike को जहां पर भी ले कर जाएंगे, तो आप इस bike को जरूर से जरूर नोटिस करेंगे, कि लोग आपको बार-बार मुड कर ही देख रहे है Honda CB150R की पूरी जानकारी के लिए भाई मैंने website के link नीचे description में दे रखा है, वहाँ जाकर आप Honda CB150R X motion की पूरी जानकारी फुल डिटेल में पास सकते हैं, तो भाई उमीद करते हैं कि ये वीडियो आपको पसंद आ गया भाई, वीडियो को भी like कर दिया करो, तो मिलते हैं क किसी और वीडियो में तब तक के लिए, बाई बाई